तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ सैमसंग गैलेक्सी में जिसमें एंड्रॉइड 11 का अपडेट आ चुका है, या बोल सकते हैं जिसमें वन ui 3.1 का अपडेट, या बोल सकते हैं 3.0 का अपडेट आ चुका है। दोस्तों उसके अंदर एक कमाल का फीचर को ऐड कर दिया गया है। उस फीचर का नाम है notification history. दोस्तों ये notification history फीचर होता क्या है, कैसे यूज करते हैं, कहाँ ये मिलेगा और एक्चुअल में ये वर्क क्या करता है। दोस्तों एक चीज़ तो मैं आपको क्लियर कर दूँ दोस्तों, ये जो फीचर है ना आपको डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, क्योंकि मुझे तो ये फीचर बहुत पसंद आया, क्योंकि बहुत ही शानदार काम का फीचर है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, आफ्टर एंड्रॉइड 11 अपडेट होने के बाद सैमसंग के मोबाइलों में जिसमें एक नया फीचर को जोड़ दिया गया, जो कि बहुत शानदार फीचर है, जिसका नाम है notification history. दोस्तों ये फीचर मिलता कहाँ है, कैसे यूज़ करते हैं, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। आप यहाँ पर अपने मोबाइल की सेटिंग खोलेंगे दोस्तों। यहाँ सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे। आपको यहाँ दिख रहा होगा, आपको जाना है यहाँ नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप यहाँ नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक नया फीचर मिल रहा है एडवांस सेटिंग का। आपको उस पर क्लिक करना है। एडवांस सेटिंग पे आएंगे, उसके बाद आपको जाना है यहाँ पर notification history. आपको दिख रहा होगा ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑप्शन ऑफ रहता है, ये ऑन नहीं रहता। ये मैंने ऑन करा, ये बाय डिफ़ॉल्ट ऐसा रहता है ऑफ। आपको करना होगा जाके इसको ऑन। तो अब ये वर्क कैसे करता है, तो अभी दोस्तों आप देखेंगे पीछे मेरी बहुत सारी सेटिंग्स थी वो पूरी डिलीट हो चुकी हैं, बट ये अब वर्क कैसे करता है मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों अगर यहाँ पर जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर आपके नोटिफिकेशन बहुत सारी आती हैं, बट कभी कभार ऐसा होता है कि हम कोई पढ़ नहीं पाते और हम पूरी तरह से उसको क्लियर ऑल कर देते हैं, बट हमें देखना रहता है कि कोई इंपॉर्टेंट हमारी कोई notification history छूट तो नहीं गई। तो उसके लिए ये फीचर को बनाया गया है notification history. यहाँ पर आप एक दिन तक की आपकी यहाँ पर notification history को सेव कर लेता है। एडवांस फीचर में जाएंगे, यहाँ notification history में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे 24 आवर्स की आपकी पूरी हिस्ट्री को एडजस्ट कर लेता है। ये अभी रिसेंटली जो आए होंगे व्हाट्सअप के नोटिफिकेशन, उसने यहाँ पर सेव कर लिया। आप यहाँ पर देखेंगे एक एक जेड आपको दिख रही होगी यहाँ पर क्लियरली, जो भी नोटिफिकेशन आएंगी सब आपको यहाँ पर दिख जाएंगी। तो ये होता है notification history, यहाँ 24 आवर्स के लिए यहाँ पर सेव हो जाती हैं। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, रिसेंटली डिसमिस आपको दिखा भी रहा होगा और जितनी डिले भी होते जाएंगी लास्ट 24 आवर्स तक की आपको यहाँ पर ये दिखाने वाला है। तो दोस्तों मेन फीचर इसका जो मुझे सबसे अच्छा लगा दोस्तों, होता क्या है, कभी कुछ ऐसी व्हाट्सअप की चैट्स होती हैं कि अगर किसी ने आपको व्हाट्सअप पे मैसेज करा और उसके बाद उसको डिलीट कर दिया तो वो आपके पास यहाँ पर शो नहीं करता, मतलब आपके पास वो मैसेज दिखाएगा नहीं। तो मैं आपको उसको वर्किंग करके दिखाता हूँ। तो लाइक ये मेरा दूसरे नंबर पे व्हाट्सअप से, तो मैं अपने दूसरे नंबर के व्हाट्सअप से मैं अपने दूसरे नंबर पे व्हाट्सअप पे मैसेज कर रहा हूँ। ये मैंने लिखा हाय कैसा है, कैसा है। आपने देखो ये मैंने मैसेज लिखा हाय कैसा है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। और यहाँ नोटिफिकेशन में देखेंगे तो आपको यहाँ पर मैसेज भी दिख रहा होगा कि मैसेज आया है। अब मैंने ये मैसेज को यहाँ से हटा दिया। अब मैं जाता हूँ यहाँ से मोबाइल की notification history में। notification history में जाऊँगा तो आप देखेंगे यहाँ पर मैसेज दिख रहा होगा, लास्ट मैसेज हाय कैसा है, आपको दिख रहा होगा। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ दोस्तों, अब मैं यहाँ से कुछ एक और मैसेज भेजता हूँ। आप देखेंगे मैंने यहाँ पर मैसेज लिखा हेलो। ये मैं आपको एक डेमो के लिए बता रहा हूँ, जो यूज़ क्या है वो बता रहा हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है हेलो, हेलो लिखने के बाद वहाँ पर आप देखेंगे मैसेज ऊपर क्या नोटिफिकेशन में आ गया है मेरे पास। और अब मैं अगर मैं ये वाला मैसेज अब डिलीट भी मार देता हूँ, आपने रीड भी नहीं करा है, और अभी आप मैसेज में यहाँ से डिलीट फॉर एवरीवन कर देता हूँ। यहाँ से जैसे ही मैं डिलीट फॉर एवरीवन करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे ये मैसेज दिख रहा होगा your delete this message. और अगर आप व्हाट्सएप पे भी देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको यही दिख रहा होगा your delete this message, that this message was delete, क्योंकि आप रीड नहीं कर सकते। बट अगर आपने notification history को ऑन करके रखा होगा तो अगर आप notification history में जाएंगे तो वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप notification history में जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर मैसेज नहीं दिखा रहा, तब नीचे की तरफ आएंगे आपको दिख रहा होगा लास्ट 24 आवर्स, यहाँ व्हाट्सअप की आपको देखना है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे जो मैसेज पहले उसने आपको क्या करा, पहले हेलो भेजा, उसके बाद उन्होंने मैसेज को वहाँ पर डिलीट मार दिया। मतलब ये आपके पास हिस्ट्री सेव रहेगी। व्हाट्सअप से नहीं, अगर कोई सी भी ऐप आप यूज़ करते हैं लाइक इंस्टाग्राम, टेलीग्राम या कोई सी भी चीज़ पे कोई डिलीट भी मार देता है हिस्ट्री, तो वो आपके पास यहाँ पर सेव रहने वाला है। आपको कोई अलग से थर्ड पार्टी ऐप करने की ज़रूरत नहीं रहेगी डाउनलोड, सिर्फ notification history से आप किसी के भी डिलीट हुए मैसेज आप पढ़ पाएंगे। अगर उन्होंने आपको भेज के तुरंत डिलीट भी कर दिए तो भी आप यहाँ पर उसको रीड कर पाएंगे। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी दोस्तों, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे Comment करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा, डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को Share करना ना भूलें। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।